हलो गाईज में खुशी रहे आपका स्वागत करते हो है जिन्यूस में 71 साल के एक व्यक्ति ने आठ दिन में एक टूल-फ्री नंबर पर 24,000 बार कॉल किया और उसके बाद वो व्यक्ति गिरिफतार हुआ चलिए जानते हैं क्या है यह जीबोगरी मामला मेरे साथ बने रही है पर उसे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीचे बल आइकन को दबा दीचे चान करें अच्छी लगे तो कमेंट बाक्स में कमेंट करते हुए जरूर जई और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हुए जरूर जरूर यह मौमला हमारे सामने जापान से आ रहा है जहांपर 71 साल की एक व्यक्ती ने कुछ ऐसा कर दिखाया है कि लोग उसके बारे में बात करने के लिए ठक नहीं रहे हैं उस टेलीकॉम कंपणी ने उस सेवेंटीवन साल के व्यक्ती के ओपर कंप्लेंट देती पूरी बात मैं आभी आपको बताती हुँ कि आठ दिन से लगा तार यह उससे पहले भी वह एकी पॉबलिक भूट से एकी नंबर से टेलीकॉम कंपणी को फोन करके लगातार इसके वज़ा से अभी आप लोग को बता दूवे जपान में अगर कोई भी बंदा किसी की भी बिजनस को खराब करना चाहे तब उसे दौरान उसके उपर लॉंच की जा सकती है कंप्लेंटर तो इसलिए के लिए कंपनी ने इस बूत का नंबर दी और उसके बाद वहां पर ज पूरी बात बाहर नहीं आईए हमारे पास इसकी जानकार यागे कही हम आप तक ज़रूर पहुचाएंगे उसके लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीचिए और बैल आइकन को ज़रूर दबाएए इसके साथ मेले टीवी जाज़त बाबाई टेक केर नमस्का